संकर शेलोग चनल पर आप सबका स्वागत है आज यह मैं जो कविता आपके सामने प्रस्तूत कर रहा हूँ इस कोरोनों के चक्कर में कई व्यक्ति अपने माबाब से दूर है तो मा की याद करती हुए मैंने यह कविता बनाई है जो आपके सामने प्रस्तूत है कविता का शीर्षक है मा की लखी रे मा तेरी आँखों की उदाशी देख कर लगता है कि जीवन सपर के न जाने कितने अनुबहों को समेट कर चुप चाप सहने की आदत को आँखों में बचाई रखना सीख लिया है तूने मा लगी रहती है तू दिन रात काम में गम से सनी मुस्कान लेकर निसकाम करम योगी की तरह ना किसी को उलाहा ना देती हो ना किसी से अपेक्सा रखती हो बस गुमनाम सपने चुन-चुन कर चौँच में तिन का लिये चिडिया की तरह आंदी तूफानों से लड़ती हुई अपने परायों का गम पीती हुई आकास में ने जाने कौन सी मंजिल पाने को भावों के पंक फैला कर अनंत गगन में उड़ती जा रही हो तूम मा तूने न जाने कितनों को सहारा दिया तूने तप्ती दो फैरी में आचल की छाऊं दी खुद के गमों को छिपा कर ओरों को मुस्कराहट दी तूने तप्ते अंगारों में हाथ जला कर थालियों में भोजन प्रोस प्रोस कर नह जाने कितनों की भूक मिटाई है मा तूने सुकुन भरी नींद गवा कर हम बच्चों को कितनी लोरिया सुनाई थी तूने घर के कोने कोने की बिमारियों को अपने आचल में समेट समेट कर दर दर भटक भटक कर ललाट की चोट से खुन की लकीरे बनाई थी मा तुने ओरों के तन पर नए कपड़े सजाने गे लिए खुद के तन को चिटरों में लपेट कर नजाने कितनी ठिटूरती राते बिताई थी जब परिवार में आशों का दोर चला था तब आशों के सहलाब को पीपी कर खुद की आखों के सूने पन को चिपा कर तुने सब को मुश्क्राहट दी थी मा अच्छे को अच्छा कहा बुरे को भी अपना कहा सब को परिवार का हिस्सा समझ कर तुने मिलकर रहने की सीख दी थी बड़े होकर सब निकल पड़े अपनी अपनी मंजिल पाने को और तु आज भी उसी आंगन में तपस्विनी की तरह करम रत होकर नजाने कौन सी मंजिल पाने को करमठ्था की पगडंडी पर चली जा रही हो ये वक्त की केसी मार है कि जिस मा ने सब का पेट भरबर कर सब को खुद के पेरों पर खड़ा किया उसी मा को अपने पेरों से चलने के लिए अपना पेट बढ़ने के लिए सुबै से साम तक अंजान राहों में तिनका तिनका समेठने के लिए बठकना पड़ता है जिस मा ने पत्थर पत्थर चुनकर अपने खून पसीने से हवेलियां सजाई थी उसी मा को अपनी जोंपडी बनाने के लिए तिनके तिनके के लिए बठकना पड़ रहा है जिस मा ने धागे बुन-बुन कर नए वस्तरों से कई डोलियां सजाई थी उसी मा को अपने तन को डखने के लिए फटे पुराने चिठरों के लिए भी तर्षना पड़ता है समय का खेल है ये निराला हम मा सब्द से तो प्रेम करते हैं मगर मा से प्रेम नहीं कर पा रहे है मा की मोद पर आशू तो भहुत बहाते हैं मगर जिन्दा मा को आशू में बेहोते जा रहे है अरे जन्नत का अद्भुत तोफा है मा मगर उस तोफे को हम बेकदर करते जा रहे है हम मा की ममता को ठुकरा कर सुकसान्ती को घर से बेदखल करते जा रहे हैं अगर मेरी कवीत अच्छी लगे आपके दिल तक पहुची है तो चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें तन्यवाद